Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे practice set number nine UP police math को लेकर हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में जो आपसे पूछे गए हैं वो क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। हर एक प्रैक्टिस सेट में आपको टेन टेन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और आपको ये पता लगेगा जो क्वेश्चंस का जो लेवल है मैथ के क्वेश्चन पूछे जाने का वो किस तरीके का है, ठीक है ना। ऐसे ही मैंने अभी क्वेश्चन कहीं से उठा के नहीं बनाए, ये वो क्वेश्चन है जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में आपसे पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो ना सारे क्वेश्चन जैसे मैं बोलता हूँ मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सॉल्व कर रखे हैं, ठीक है ना। जिससे क्या होगा, सॉल्व करने का एक फ़ायदा ये होता है हमारे पास डियर स्टूडेंट, हमें समझाने के लिए टाइम हमें प्रॉपर यहाँ पे मिल जाता है। मुश्किल से 10 से 15 मिनट की वीडियो रहती है और 10 क्वेश्चन बिलीव करिए ऐसे ही क्वेश्चन आपसे लगातार यूपी पुलिस मैथ में आपसे पूछे जा रहे हैं, तो आप ऐसे ही क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है ना। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन की। तो क्वेश्चन में बोला गया है यदि ए और बी मिलकर किसी काम को पंद्रह दिन में पूरा करते हैं, यानी कि ए प्लस बी पंद्रह दिन में कोई काम पूरा कर देते हैं और बी अकेला इसी काम को बीस दिन में पूरा करता है। फिर क्या करेंगे, ए प्लस बी दोनों मिलकर पंद्रह दिन में काम कर रहे हैं, बी कर रहा है हमारा बीस दिन में, ठीक है ना, ये बोला गया। फिर बोला गया अच्छा अब ये बता दीजिए जो ए है वो एक दिन में कितना काम करेगा। तो सबसे पहले हम निकालेंगे इनका एलसीएम। जो भी इनका एलसीएम आता है वो आपका टोटल वर्क होता है, यानी कि दोनों ने मिलकर कितना काम किया, साठ किया। पंद्रह से इसको आपको डिवाइड करना है, यानी कि फोर, फोर आएगा, फिफ्टीन फोर या सिक्सटी होता है। तो ए प्लस बी का जो एक दिन का काम है वो चार हो गया, और ऐसे ही आप ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो तीन आ जाएगा, यानी कि जो बी है एक दिन में तीन काम कर रहा है, ठीक है ना। टोटल काम कितना है, साठ है, और एक दिन में बी हमारा तीन कर रहा है, एक दिन में हमारा ये जो दोनों मिलके कर रहा है चार, ठीक है ना। तो ये जो डिवाइड करने का वैल्यू आती है वो एक दिन का काम आता है। और आपसे पूछा कि ए अकेला कितने में करेगा, और ए और बी दोनों मिलके चार दिन में कर रहा है, बी हमारा कर रहा है तीन दिन में, तो दोनों का डिफरेंस कितना होगा, एक, यानी कि जो ए अकेला एक दिन में कितना काम करेगा, टोटल काम कितना सिक्सटी, और एक दिन में कितना कर रहा है ये एक, ए वन से हम डिवाइड कर देंगे, यानी कि सिक्सटी इसका आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि ए का जो काम है एक दिन का वो आपका हो जाएगा साठ, ठीक है ना। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू। बोला गया है एक व्यापारी पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम तथा बीस रुपये प्रति किलोग्राम भाव की दो चायों को किस अनुपात में मिलाए ताकि इनका जो मिश्रण है वो सोलह पॉइंट पचास रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। एक चाय उसकी पंद्रह रुपये किलो के हिसाब से बिक रही है और एक बिक रही है बीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से, ठीक है ना। आपको पता है इनको किस तरीके से मिलाया जाए जब इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो सिक्सटीन पॉइंट फाइव रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। तो पहले क्या करना है, दोनों के रुपये यहाँ लिख देने। अब एक का फिफ्टीन है, एक का ट्वेंटी है, अब दोनों को किस वैल्यू पे बेचना है, सिक्सटीन पॉइंट फाइव पे, ऐसे आपको लिख देना है। फिर क्या करना है, दोनों का क्रॉस डिफरेंस निकालना है। ट्वेंटी को सिक्सटी पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो आपको थ्री पॉइंट फाइव मिलेगा, फिफ्टीन में से आप इसको माइनस करोगे तो वन पॉइंट फाइव मिलेगा, ठीक है ना। हम पॉजिटिव ही वैल्यू लिखेंगे, माइनस में आपको डिफरेंस लिखना नहीं है, ठीक है ना।
माइनस करने के बाद दोनों वैल्यू को प्लस के साथ लिखा जाएगा। हमने क्या किया, ट्वेंटी में से इसको माइनस कर लिया थ्री पॉइंट फाइव, फिफ्टीन और इन दोनों का डिफरेंस आ गया वन पॉइंट फाइव। जब भी इस तरीके से हम करते हैं तो उन वैल्यूज़ का रेशियो आपका निकल के आता है। आपसे यही पूछा गया इनका अनुपात क्या होगा, three point five ratio one point five, तो फाइव से कट हो जाएंगे सेवन और थ्री टेन। इसका जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे बोला गया है एक वृत्तीय पहिया है, ठीक है, सर्कल एक टायर है जिसकी रेडियस 1.75 मीटर है, तो 11 किलोमीटर की दूरी तय करने में से कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। पाई का वैल्यू 22/7 आपको यूज़ करना है। तो एक जो चक्कर होता है किसी भी व्हील का, जैसे मान लो टायर, अगर इस तरीके से टायर हमारी गोली होते हैं तो एक ये पूरा राउंड मारेगा तो इसकी सरकमफ्रेंस के बराबर होगा, यानी कि परिधि के ये बराबर होगा। तो एक चक्कर बराबर हो जाएगा पहिए की परिधि। पहिए की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, टू यहाँ रख दिया, पाई की वैल्यू 22/7 और आपका 1.75 यहाँ पे रेडियस दे रखा है। जब आप सॉल्व करोगे आपको मिलेगा 11 मीटर, यानी कि एक चक्कर जब वो लगाएगा तो 11 मीटर की डिस्टेंस वो तय करेगा। अब आपको डिस्टेंस तय करनी है कितनी, 11 किलोमीटर, यानी कि इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे 11000 मीटर हो गया। 11 मीटर बराबर है एक चक्कर। अब इसमें कितने निकलेंगे, 11 से हम डिवाइड कर देंगे और हमारे जो चक्करों की संख्या वो निकल आएगी। जब आप 11 से डिवाइड करोगे इसका आएगा 1000, यानी कि बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ये वो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फोर। बोला गया है आपको यहाँ पे आंकड़े यानी कि नंबर्स आपको दे रखे हैं six six nine fourteen eight nine nine eight का प्रसार आपको बताना, यानी कि रेंज इसकी क्या होगी। तो रेंज निकालने का फॉर्मूला होता है जो सबसे बड़ा नंबर है उसमें से इस नम जो दिए हुए नंबरों के सबसे छोटे को माइनस कर दीजिए। माइनस करने पर आपको एट मिलेगा, यानी कि इसका जो ऑप्शन है वो आपका डी सही हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन तो आपके देखते ही सॉल्व करने वाले क्वेश्चन होते हैं। नाउ अगला क्वेश्चन ये रहा। तो बोला गया यदि 10, 12, 18, 13 पी और 17 का जो माध्य है वो 15 है तो पी का मान क्या होगा। तो माध्य का जो फॉर्मूला वो होता है योग अपॉन संख्या है। माध्य आपको दे रखा है 15, सारी संख्या को ऊपर एडिशन, संख्या कितनी है एक दो तीन चार पाँच और छः, छः से डिवाइड, जब आप इनको ऐड करोगे तो सेवेंटी प्लस पी बनेगा। ओके, सिक्स का मल्टीप्लाई इधर, फिफ्टीन सिक्स आपका नाइन्टी होता है और सेवेंटी को लेके जाएंगे इधर तो नाइन्टी माइनस सेवेंटी आपका ट्वेंटी आ जाएगा, यानी कि जो पी की वैल्यू है वो आपकी ट्वेंटी हो जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका ये रहा, साथ साथ आपको क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपको दिखाई दे रहा होगा। तो बोला गया हरी अपनी दुकान की कुछ वस्तुओं को दस परसेंट लाभ पर बेचता है, ठीक है ना। यदि उसे बीस रुपये अधिक बेचा जाता है तो उसे बारह परसेंट का लाभ होता है, यानी कि कोई भी वस्तु थी उसने बेची, बेचने पे उसे दस परसेंट का लाभ हुआ, उसने क्या किया फिर बीस रुपये ज़्यादा एक्स्ट्रा रुपये में बेच दी, तो उसे पता लगा मुझे तो बारह परसेंट का लाभ हो गया। अब बताना है वस्तु का जो क्रय मूल्य था वो कितना था। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आपका आए, पहले प्रॉफिट हो रहा हो फिर उसके बाद प्रॉफिट बढ़ गया, कब? जब एक्स्ट्रा रुपए में आपने बेची, बीस रुपए ज़्यादा में बेच दी, तब आपका ये फॉर्मूला वर्क करेगा क्रय मूल्य के लिए, यानी कि cost price is equal to कितने रुपए आपने बढ़ाए वो ऊपर आएगा, दोनों प्रॉफिट का डिफरेंस नीचे आएगा, multiply by hundred, twenty upon two multiply hundred हो गया, तो टू से आपका ये टेन टाइम कट हो जाएगा, टेन और हंड्रेड थाउजेंड, यानी कि इसका जो कॉस्ट प्राइस था वो आपका एक हज़ार रुपये था, ठीक है ना, उस वस्तु का। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, कभी कभी डायरेक्टली सॉल्व होने वाले भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो बोला गया है तीन सौ का तीस परसेंट किसके बराबर होगा, तीन सौ हमने लिख दिया मल्टीप्लाई थर्टी परसेंट यानी कि थर्टी अपॉन हंड्रेड, परसेंट का साइन हटाने के लिए हम डिवाइड हंड्रेड से करते हैं, हंड्रेड से आपका ये थ्री टाइम आपका कट हो जाएगा, थ्री इंटू थर्टी आपका नाइन्टी होता है, यानी कि इसका जो ऑप्शन है वो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। ये वो क्वेश्चन है प्यारे बच्चों जो आपके लगातार प्रीवियस ईयर में ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बनते हैं। तो अगला क्वेश्चन उसी सीरीज में है, क्वेश्चन नंबर एट, यदि विक्रय मूल्य को दो गुना और लाभ को तीन गुना कर दिया जाए, यानी कि सेलिंग प्राइस डबल हो गया, किसके? प्रॉफिट के तीन गुने के बराबर होता है, ठीक है ना। यदि विक्रय मूल्य लाभ के तीन गुना कर दिया जाए, दोनों बराबर वैल्यू रख दी जाए, तो आपको लाभ प्रतिशत बताना है कितना होगा। तो two S P is equal to three P, okay, तो टू एस पी हो गया इक्वल टू प्रॉफिट किसके इक्वल होता है, selling price minus cost price, तो थ्री का मल्टीप्लाई आपको ब्रैकेट में करना है, three S P minus C P. अब मैंने क्या किया, इसको उधर लेके गया तो प्लस का थ्री सी पी हो गया इक्वल्स टू, इसको लेके आया मैं इधर, इधर पहले से तीन एस पी दे और टू एस पी इधर आ गया, तीन में से एक गया तो तीन में से दो गया तो एक, यानी कि वन एस पी यहाँ पे बचेगा। तो अब कंपेरिजन कर लेंगे, कॉस्ट प्राइस वन हो गई, सेलिंग प्राइस हमारी थ्री हो गई, तो सेलिंग प्राइस अगर थ्री है तो प्रॉफिट हमें दो का हो रहा है, तो प्रॉफिट परसेंट आपका होता है profit upon cost price multiply hundred, profit दो का बना, कॉस्ट प्राइस कितनी थी वन थी, और हंड्रेड से मल्टीप्लाई परसेंट निकालने के लिए टू हंड्रेड परसेंट, यानी कि इसका जो ऑप्शन है वो सी सही हो जाएगा। बस इतनी सी बात समझनी है, जब आप विक्रय मूल्य को दो गुना कर देते हो तो लाभ के बराबर तीन गुना हो जाता है, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन जब आपसे पूछे जाएं तो इक्वेशन ऐसे ही आपको वहां फ्रेम करनी है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन भी इसी में आपको दिख रहा होगा। ये प्रैक्टिस सेट हमारा नाइन है, इससे पहले मैंने एट तक का वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। मैंने बोला था आपको टेन प्रैक्टिस सेट सिर्फ मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, उसमें वो क्वेश्चन आपके रहेंगे दस दस क्वेश्चन हर एक प्रैक्टिस सेट में, जो आपसे लगातार प्रीवियस ईयर एग्जाम में यूपी पुलिस मैथ में आपसे पूछे गए हैं, और उम्मीद यही है जो हम आपको मटेरियल प्रोवाइड करा रहे हैं आपको काफ़ी हेल्प करे, ठीक है ना। तो नाउ आपको फ्रैक्शन दे रखी है nine upon eleven, five upon three, seven upon five, nineteen upon seventeen, twenty one upon twenty three. आपको सबसे छोटी भिन्न आपको बतानी है। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो पहले आपको क्या करना है, अंश और हर का अंतर देख लीजिए, अंश और हर का जो अंतर है सब में दो दो का आ रहा है, ठीक है ना। जब कभी भी ऐसा पैटर्न फॉलो करे दोनों का जो अंतर है वो सेम आए, ज़रूरी नहीं टू आए, फाइव फाइव सेवन सेवन कुछ भी आपका आ सकता है। डिफरेंस अगर सेम आता है दिए हुए सारे फ्रैक्शन में यानी कि भिन्नों में, तो जो सबसे ऊपर छोटी वैल्यू होगी वही आपकी सबसे छोटी भिन्न हो जाएगी, यानी कि फाइव अपॉन थ्री इसका जो है ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगर बड़ी वैल्यू पूछी जाती तो हमारी ट्वेंटी वन वाली सही होती, ठीक है ना। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। स्क्वायर रूट से हमने ये क्वेश्चन लिया हुआ है। क्वेश्चन में है अंडर रूट, क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर आपका क्या आएगा one sixty nine equals to eighteen upon three. ये सेम क्वेश्चन यहाँ लिखा हुआ है, आपको करना क्या है, इसका रूट हटाने के लिए बोथ साइड स्क्वायर कर लिया तो इसका रूट कैंसिल हो गया। यहाँ बचा हमने इसके प्लेस पे एक्स मान लिया, x upon one sixty nine equals to eighteen upon thirteen का स्क्वायर, स्क्वायर है तो इसको टू टाइम लिखा जा सकता है, thirteen into thirteen one sixty nine होता है, ये आपका कैंसिल आउट हो गया। एटीन इंटू एटीन यानी कि थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर जो है आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो ये था हमारा प्रैक्टिस सेट नाइन। उम्मीद है आपको यहीं से क्वेश्चन पक्का आपको देखने को मिलेंगे और एग्जाम में भी काफ़ी हेल्प करेंगे। ओके, जिन बच्चों का पहले से ही तैयारी है, अगर एज ए प्रैक्टिस आप देख रहे हो तो बिलीव करिए इससे अच्छा मटेरियल और ऐसे ही क्वेश्चन आपको जो हम प्रोवाइड करा रहे हैं सेम आपको देखने को मिलेंगे। डिस्टेप भले ही आपके बदल जाएं बट कॉन्सेप्ट ओके सेम आपका यही रहने वाला है पैटर्न्स का, क्योंकि लगातार ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अपने लास्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.